कि यह उट्सुप गई इसके से आपसुप भी लोग वेलकम बैक टू अधर गेम ले वीडियो तो कैसे यह वाला जो मैच है बहुत ही जाता मस्त होने वाला है मतलब कि यह इस वाले मैच के अंदर जो एडियों के चाटे बजाओंगा ना बाई बंदों के वह बहुत ज़्यादा खतर नाक है अभी विलाले मैच के अंदर मैं जाता हूं नोवर एपनों के सबसे पीछे वाले कंटेनर्स पर और यार मुझे ना कमेंट में जरूर बताना कि क्या नोवर एपनों पर लूट बढ़ा दी गई है मतलब कि मेरे को उतरते ही दो दो एक एम मिल जाते है बैरल मिल जाते है सामने वाले बंदों को भी M4 बैरल स्कालर सम मिल जाएगा तो भी देखना कितनी मस्तफाइट होने वाली है अब इन बिचारों के दो बंदे तो मैं उतरते बिचा देता हूँ तब ही सामने से एक बंदा और आ जाता है अब भी तो फिलाल मैं इस स्कॉट को निपता देता हूँ और यहां पर मेरे साबसे और कोई भी टीम नहीं आये थी इसलिए मैं फटा फट से पीछे की तरफ में सारा का सारा लूटता हूँ और भाई सची में कहीं जाने की जरुत ही नहीं पड़ती है सारी लूट एक ही कंट मारने लग जाएगा तो भाई यहां पर मैं अराम से लेट कर लूटने जा रहता लेकिन मिल्टा वाले बंदे ने मेरे उपर टैप पायर करके बहुत बढ़ी गलती कर दी मतलब कि जब मैं लूट रहता तम मारता तो शायसे मैं मर जाता लेकिन अभी उसने करती है बहुत ब मैं इसके चक्कर में इसकी पूरी की पूरी स्कॉट पिटने वाली है तो जैसी मैं मिल्टा पर रश करता हूं तब मुझे सामने वाली ब्रोकन वाल से उसके फुट का साउंड आ जाता है तो भाई यहां पर फिलाल पीछे वाले बंदे को तो मैं नॉक डाउन कर देता हूं और तब ही ना सामने से इसके टीममेट आ जाता है गाड़ी लेकर तो यहां पर सबसे वहले मैं पीछे आकर इस बंदे को फिनिश करता हूं ताकि यह कहीं रहवोने न चले जाए और इसके पास से मुझे काफी सही लूट मिल जाती है स्कोप वगरा सम मिल जाता है और अब भी देखना क्या मस्त फाइट होने वाली है क्योंकि मैं आज चुक तो यहां पर मैं खड़ियो के अराम से वेट कर रहा था कि कभी यह लोग उपर आया और मैं महरू और यह बंदा पता नहीं कभ में उपर आ जाता है पता ही नहीं चलता कि फिलाल इनकी स्कॉट को तो मैं यहां पर फिनिश कर देता हूं और पीथे से जो बॉट आता है उसको ही मार देता हूं और भाई सची मियार काफी सही लूट लेकर बैठे हुए यह लोग और यहां पर इनको लूटने के बाद जैसी मैं आसा निकलता हूं बीचे एक को मानने के लिए बीच रोड में उतर गया और भाईया मैंने उसको बिलप दिया और वह बॉट को लिपेट दिया अब यहां पर इन सब को मानने के बाद दुटने मिलता की तरफ में क्यूंकि ना यहां पर एक स्कॉड ने फ्लेयर चला रहा कि इस बड़े मैप में इनको इ तू भाई येर पहले मैं सोच रहता है ना कि बगई जो है डायरेक्ट इनकी फ्लेयर में ले जाके ठोक दूँ लेकिन जैसे वो बंदने M249 और बैरल चलाता है ना भाई मैं सीधा बगई मोड़ता हूँ और साइड में लगाए था हूँ तू भाई येर देखो मुझे इतना तो पता था कि अगर इनके पास M249 है फ्लेयर मंगाई है तो चांसीद है कि AWM भी हो सकते है असलिए एकदम सोच समझ के फाइट लेनी है तो यहाँ पर मैं अर्टो नो धड़ाई-दर नेड मारना शुरू कर देता हूँ तू कहीं सेर देखो अभी तक ना सबकुछ एकदम बढ़िया चल ला था लेकिन पीछे की तरफ से इनका एक टीमेट फायर करता है और वहाई सच्ची में अभी मिर पास कोई भी अप्शन नहीं बचाए यहां से भागने के लाबा तो जल्दे से स्मोग करके यहां से निकल तो भाई इन लोग को लग रहा हो कि मैं यहां से डर के मारे भाग रहा हूं और उन्होंने मेरे को उल्टा और जाता घुसा चड़ा दिया मतलब कि मेरी बग्गी में से धुआ निकाल दिया और यहां पर अब देखना इनके क्या गदर एमफोर का स्प्रेय पढ़ने वाला ह तो गाई सर इन लोग को लग रहा हो कि मैं यहां से भाग चुका हूं और यही इनकी सबसे बड़ी गलती थी मतलब कि यहां पर इनका एक बंदा मेरे नॉक डाउन करते है बिचारा फूल ओपन में था और दूसरे वाले के भी बहुत ज़ाता गोलिया मारी लेकिन पता नहीं कैसे वो सर्वाइब कर गया खैर छोड़ो जो भी है भी एक बंदा नॉक डाउन है और अब देख रहा है कि अब यहां पर वो बंदा बचा हुए जो कि पीछे की तरफ से आता मिलता पावर की साइट से और अब देखना उसको भी बहुत ही बुरा वाला मारूँगा बिचारा यहां पर अराम से बैट के रिवाइब रिवाइब खेल ला था लेकिन तुम्हारे वाई ने एफपी में स्विच करा और सीधा जंप करकर उसके ऊपर कूद गया और बहुत ही तकड़ी एक हैं बजा दी अभी ना फिलाल इनके पास से मुझे काफिसरी लूट मिल बटे की स्कोप की कमी थी वो भी अभी आगे चलकर मिल जाएगा फिलाल यहां से मैं अपनी बग्गी लेकर निकल लेता हूं सामने की तरफ से एक और बग्गी मिल जाती है और जैसी मैं थोड़ा आगे आता हूं तो अभी मेरे को लेफ्ट वाली हिल पर बंदे नजर आ जा तो नहीं पार पाया दोनों शॉट मैंने मिस कर दिये लेकिन जब बंदा पुरा गायब हो गया सीधा उसके बजा दिया मत्ये पे भाई साब जिस सामने वाले बंदे को कोई डर ही नहीं है मतलब कि बिना स्मोक के ओपन में बैटके रिवाइब दे रहा फुल चोड में खेर चोड़ो जो भी है यहाँ पर इसको रश्ट करके तो मैं निप्टा दिया और अभी मेरे 19 किलो चुके और अभी भी 20 बंदे अलाइव थे तो अपनी सीधा बग्गी मैं भगाते हो गायता है आजओ शेल्टर पर और यहाँ पर भी एक बंदा नज़र आ जाता है तो भाई यार क्यों खेलते हो बिना साउंड के मतलब कि भाई सब के पीछे बग्गी लाकर मैंने खड़ी कर दी लेकिन उसको कोई होशी नियों से पता ही नी चला क्या हो रहा है और यहाँ पर फिलाल मैंने इसको निप्टा दिया अभी न बग्गी से मैं थोड़ा आगे जाई रहा था तो भी ना मुझे इसके टीममेट के जो फुटस्टेपस है ना वह शैलटर के अंदर से आ जाते हैं मतलब कि यहाँ पर फुट्स्ट्रस करता करता मैं यहाँ पर पोस्ट. और बंदा भी यह यह जाता है भाई इस बंदे के बारे में कोई कुछ नहीं बोलेगा लीजेंड प्लेयर है मतलब कि भाई मेर पे अच्छा कासा रश करने आ रहा था फुल जोश में लेकिन इससे गलती से डीपी की दो गोली चल जाती है और भाई उसको रिलोड करने के लिए वापिस नीचे चले जाता है मैं क्या बोलू विजारे की पीट तोड़ते था हूँ मैं M249 से अभी फिलाल मैं बग्गी बगायते बगायते हैं सामने जा रहा हूँ तो रोजोप पर तब ही लेफ्ट से फायर आता है बहुत तगड़ा और यहाँ पर फाइट चल लिए होती है और देखनो सामने वाले बंदे को मैं कैसे मारूँगा तो भाई है जब मैं यहाँ पर पोस्तो होनों बहुत तगड़ी फाइट चल लिए होती है मतलब कि एक बंदा तो मेरे को दिख जाता है जो घिली सूट वाला होता है और वही ना M249 से सब को भिछा देता है और अभी देखना मैं भी उसको भिछा दूँगा तो भाई है यहाँ पर इस बंदे को लग रहा था कि पूरा घास में छुपा पड़ा है लेकिन इसकी पूरी की पूरी बोडी मेर को दिख गई थी राइट से और यहाँ पर इसके पास से मुझे एटेक्स मिल गया और इसके पास भी सेम वही कॉम्बो था जो कि मैं लेके घूम रहता है M249 और ओम का तब ही ना नीचे से एक गाड़ी ओर जाती है ड्रॉप की तरफ में और यहाँ पर अभी मैं भी जल्दी से जाजाएंगा ड्रॉप पर और अब देखना वहाँ पर भी क्या मस्तफाइट होने वाली है तु भाई यहाँ पर मैं अराम से फुल मजे में सामने वाले बंदों को देख रहा था ड्रॉप पर एक गाड़ी फूटी हुई थी लेकिना इस घर के अंदर ही एक बंदा बैटके कैम कर रहा था भाई यर सची में अच्छा हुआ कि यह बाहर नहीं निकला क्योंकि मैं तो अराम से ओम मारने में बीजी था सामने वाले को और अगर यह निकल जाता तो यह मेरा मू तोड़ देता और यहाँ पर ना अभी फिलाल जो यह बंदे थे ना मतला अपना ड्रॉप के पीछे तो भाई यर अभी तक सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा था यह लोग अपने टीमेट्स को रिवाइव देने जारते हैं अराम से मज़े में लेकिन तब ही सामने एक अलगी गेम का प्राणी दीखता है भाई साब मतलब कि इतनी तेज मूवमेंट कैसे देगा कोई मुझ देखो मतलब कि यहां पर मैंने स्कोर पॉन करा और यहां पर यह वीडियो इतनी ज्यादा स्लो रखें तब भी उसकी मूवमेंट इतनी ज्यादा फास नहीं पूछो मत खेर चोड़ो जो भी है अब यहां पर बंदों के शॉट बजाना मैं दुबार से शुरू कर देता हू फिलाल यहां पर तो इस टीम को पूरा पूरा ओमी ओम बजा कर मैं पूरा फिनिश कर देता हूँ और यहां पर नगास मुझे एक चीज़ कमेंट में जरू बताना कि जब भी आपके तीन डेवलों के शॉट मिस हो जाते हैं तो आपको कैसा लगता है वाई मेरे को तो ना पता नहीं को इतना जाता अजीब सा गुसा चड़ जाता है पूछो मत खेर चुड़ो जो भी है यह यहां पर फिलाल बगगी बगाता है मैं दुबार सायरता रॉज्टो को सब की साइड पर तो भी भाई दो तीन साप यहां पर लेटेवे नजर आजाते हैं अभी इनका एक बंदा मैंने बगगी से नॉकडाउन कर रहता दूसरे वाले के M249 बचा दी ओटो पे 6S के साथ और सामने बचा वाता एक बंदा और पेड़ के बिछे तो भाई यहां पर मैं इसके एक और बोडी शॉट बजाता हूँ मैं सुसता हूँ हील करेगा जब तक ना अपने पीछे स्मोक कर लेता हूँ थाकि पीछे से कोई आकर ना मार दे और यह तो वाई सीनों चाहेगा नजर अटी दुरगट नगटी भाई साब बंदा हील करने के बचा अपने टीममेट को रिवाइव देने के लिए भगा पहले मतलब कि यह होते है सचे दोस्त भाई अपनी जान भाड़ में चाहे पहले टीममेट बचना चाहे है कहरे चोड़ो जो भी हो यहाँ पर तो फिलाल कोई भी नहीं बचा और इसने बहुत बड़ी गल्ती कर दी अभी यहाँ पर फिलाल में से तो बगगी बगाता हुआ आ जाता हो यहाँ पर ड्रॉप पर और ड्रॉप के आसपास भाई सची में भी आप देखना कितने यह कर देखो यहाँ पर एक बंदा तो पेड़ के बैटा होता जिसके मैंने बड़ी शॉट मारा वो तो अपना चुप चुप अंदर हो गया लेखिन उसका टीम मेट में जब बाहर मारने के लिए निकला और सीधा उसे मैंने नॉक करके फिनिश भी कर दिया और यही मोगता फटावर्ट से बग्गी लेकर इनके उपर रश करनेगा तो भाई यहर पहले तो मैं फुल जोश में रश कर देता हूँ लिकिन जैसी मैं यहाँ पर पोस्ता हूँ भाई यह लोग बहुत गंदा इस्प्रेव जाते हैं और भाई सच्ची मैं मैं पुरा कन्फ्यूस ज़ाता हूँ कि बग्गी कहा रोकूं और एट दियान बंदे के मुँपे ले जाके ही ठोक दूँगा तो भाई यहर एक बंदा ना इस पत्थर के पीछे से मेरे गोलें तो बजाता है लेकिन जब मैं स्कोप खोल के देखता हूँ तो वहाँ पर कोई भी नजर नहीं आता हूँ और अभी नों मैं बहुत ज़़ा कन्फ्यूस था क्योंकि हर चका घास ही घास है और साप ही साप होंगे तो मैं यहाँ पर आकर लेट जाता हूँ ताकि इनको मेरी लोकेशन बिल्कुल भी न पता हो और अभी देखना यहाँ पर इनको कैसे मारूंगा तो भाई यह सामनी की तरफ में एक बंदा और जो आखरी बंदा भचा हूँ था वो भकता रिवाइब देने के लिए और विचारे की इतनी बड़ी गलती वह जदा बारी बड़ी परी टीम को तो चलो काई जार अगर आपको आज की वैली वीडियो चिल लगी हूँ तो कोप्लीट कर दो और जिसने मुझे अपितक इंसाग्राम पर फोलो नहीं करा इसंताग्राम पर फोलो कर लेडे ना मरसे बात करने के लिए मेरा डिस्कॉर्ट सेर्वर जॉइन कर लो इंस्ताइंड डिसकॉर्ट दोनों का लिए लिके दिस्क्रिप्शन में तो यह कि-इस व